स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel study tips पर। आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। आज है 12 जून 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं वो आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। current affairs के सेशन को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि आपको इस सेशन को पूरा देखना है, जिससे कि आपको current affairs के सेक्शन में कॉन्फिडेंस फील हो, इंप्रूवमेंट फील हो। अगर आपको इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करें और वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर लें, जिसका कि डिस्क्रिप्शन हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। विश्व बाल श्रम निषेध दिवस यानी कि world day against child labour, ठीक है, चाइल्ड लेबर के अगेंस्ट जो वर्ल्ड का डे मनाया जाता है, जो विश्व का बाल श्रम निषेध दिवस मनाया जाता है, किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों ये मनाया जाता है 12 जून को, आज के दिन मनाया जाता है विश्व स्वास्थ्य विश्व विश्व बाल श्रम निषेध दिवस, ठीक है, इस दिन मनाया जाता है। अच्छा, ये जो डे मनाया जाता है तो पूरे वर्ल्ड में, या फिर यूं कहें कि, कि बच्चे, कहा जाता है कि जो बच्चे होते हैं वो देश का भविष्य होते हैं, और इन बच्चों को हम हम पूरे लोगों का हमारे हमारा दायित्व होता है कि इन बच्चों को एक बेहतर भविष्य के लिए बेहतर आज दें। तो ये जो क्या करते हैं कि चौदह साल के एज से नीचे बच्चों को चाइल्ड लेबर कराया जाता है, ये सब कराया जाता है, तो उससे इन्हें छुटकारा दिया जाए, उनका पढ़ने का एज में उसे काम ना कराया जाए। तो ये है विश्व बाल श्रम निषेध दिवस। इसके दिन अवेयरनेस मतलब जागरूकता फैलाया जाता है लोगों के बीच कि बाल मतलब यानी कि बच्चों को लेबर परिश्रम श्रम ना करवाया जाए, ठीक है। तो 12 जून को मनाया जाता है विश्व बाल श्रम निषेध दिवस। अच्छा, जून के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज है उसको एक बार हम लोग रिवीजन कर लेते हैं, ताकि हमारा एग्जाम में अगर डेज से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए तो छूटे नहीं। चलिए, अगर आपको ये एक बार देख लेंगे, ठीक है, आपको केवल दिमाग में रहेगा कि हाँ ये ये चीज देखा हुआ था, तो आप उसे टिक करके आ पाएंगे। जैसे कि फर्स्ट जून को मनाया गया global parents day, global parents day, global parents day. आपको बस दो या तीन बार देख लेना है, याद याद हो जाएगा, ठीक है, वो एग्जाम में अपने आप क्या होगा, टिक हो जाएगा। फिर सेकेंड जून को कौन सा डे मनाया गया? तो इंटरनेशनल सेक्स वर्कर डे, और उसी दिन मनाया गया तेलंगाना फॉर्मेशन डे। दो जून 2014 को तेलंगाना की स्थापना हुई थी। तो वही बात करते हैं तीन जून को, तीन जून को वर्ल्ड बाइसिकल डे, चार जून को international day of innocent children victims of aggression. वहीं पांच जून को मनाया गया वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, और वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे का जो थीम था वो क्या है? Ecosystem restoration, ecosystem restoration. तो आपको इसे भी याद रखना है।
इकोसिस्टम रीस्टोरेशन। चलिए आगे बात करते हैं सात जून की। तो सात जून को मनाया गया international level crossing awareness day. सात जून को मनाया गया international level crossing awareness day. तो वही मनाया गया सात जून को ही world food safety day, world food safety day. आठ जून को कौन सा डे मनाया गया? वर्ल्ड ओशियन डे। और नौ जून की बात करें तो नौ जून को मनाया गया था विश्व प्रत्यापन दिवस यानी कि वर्ल्ड एक्रीडिटेशन डे। और 10 जून को कौन सा डे मनाया गया था? तो वर्ल्ड ग्राउंड वाटर डे यानी कि विश्व भूगर्भ जल दिवस। ठीक है, तो ये हो गया जून से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट डेज है आपको इसे याद रखना है। भारतीय माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म, देखिए आप लोग सुने होंगे कि ये कू ऐप एक क्या हुआ है, अभी इंडिया का एक ऐप है और इसे लॉन्च किया गया है रिपोर्टर्स वगैरह के लिए। ठीक है, ये इसमें कहता है कि लोगों को आप इसमें अपना अकाउंट बनाएं, कू ऐप से जुड़े। तो ये भारतीय ऐप है, माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म है। ठीक है, तो इस पर जो है किस देश की सरकार ने अपना अकाउंट बनाया है? तो कू ऐप पर नाइजीरिया की सरकार ने अपना अकाउंट बनाया है। तो ये बहुत ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है कि कू ऐप जो कि एक भारतीय ऐप है, इस पर नाइजीरिया की सरकार ने क्या किया है, अपना अकाउंट बनाया है। ठीक है, तो वही बात करते हैं कि ये नाइजीरिया की गवर्नमेंट, ठीक है, नाइजीरिया की गवर्नमेंट की बात करते हैं तो नाइजीरिया का जो राष्ट्रपति है मोहम्मद बुहारी साहब, ठीक है, नाइजीरिया के राष्ट्रपति मोहम्मद बुहारी साहब, तो इन्होंने अभी-अभी क्या किया था, ट्विटर पर एक ट्वीट किया था। ठीक है, जो क्षेत्र वहाँ के जो अलगाववादी लोग हैं उसको दंडित करने के लिए धमकी देते हुए एक ट्वीट किया था। तो उस ट्वीट को ट्विटर के द्वारा डिलीट कर दिया गया था, उस ट्वीट को ट्विटर के द्वारा डिलीट कर दिया था। इसके बाद नाइजीरिया में मोहम्मद बुहारी साहब के द्वारा ट्विटर को बैन कर दिया, बैन कर दिया गया। ट्विटर को क्या किया गया, बैन कर दिया गया। और उसके बाद भारतीय भारत के द्वारा बनाया गया कू ऐप पर उन्होंने अपना अकाउंट बनाया। तो ये बहुत बड़ी बात है। ठीक है, कू ऐप पर नाइजीरिया के सरकार ने अपना अकाउंट बनाया है। ठीक है, अच्छा बात करते हैं कू ऐप की। तो कू ऐप का सह संस्थापक कौन है? कू ऐप का सह संस्थापक है अप्रमेय राधा कृष्ण, अप्रमेय राधा कृष्ण, रा, राधा कृष्ण। ठीक है, आपको ये याद रखना है। चलिए बात करते हैं वहीं पर अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है बुद्धदेव दास गुप्ता। ठीक है, बुद्धदेव दास गुप्ता, ठीक है, इनका निधन हो गया है। ये कौन थे? तो ये एक बहुत ही फेमस बंगाली फिल्म डायरेक्टर थे। ये कौन थे? बंगाली फिल्म डायरेक्टर थे, बंगाली फिल्म निर्देशक, निर्देशक थे और बहुत ही फेमस थे।
तो इनका निधन हो गया है। और आपको याद रखना है बुद्धदेव दास गुप्ता, बुद्धदेव बुद्धदेव दास गुप्ता आपको नाम याद रखना है और नाम से पूछ लिया जाता है कि ये किस फील्ड से रिलेटेड थे जिनका निधन हो गया। ओबिचुअरी डिपार्टमेंट, ओबिचुअरी सेक्शन में आपसे ये पूछा जाता है। चलिए, यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल 2021, तो यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल 2021 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किन्हें दिया गया? ठीक है, तो UK film festival, UK Asian film festival 2021 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया तिलोत्तमा सोम को। देखिए यहां पर ये तिलोत्तमा सोम जी हैं और इनको दिया गया यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड। बहुत बड़ा बात है दोस्तों, ये क्या किया है, अपने एशिया को गौर गौरवान्वित किया है, ठीक है, ये तो ये बहुत बड़ी बात है तिलोत्तमा सेम को। अच्छा, ये इसको किस मूवी के लिए दिया गया है? तो इसको दिया गया है राहगीर, राहगीर द वेफेरर, ठीक है, राहगीर द वेफेरर मूवी के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का। और ये जो राहगीर द फेरर है, द द वेफेरर है, इसका निर्देशन किसने किया था, इसका डायरेक्शन किसने किया था? तो ये गौतम घोष है, ठीक है, गौतम घोष। चलिए, तो ये बा, बात हो गई। अच्छा, बात करते हैं यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल की। यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल की, तो ये इसका तेईसवां संस्करण था, ये इसका तेईसवां संस्करण था जिसमें कि तिलोत्तमा सोम को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के का अवार्ड इन्हें दिया गया। तो वहीं बात करते हैं स्फूर्ति प्रिया की, तो स्फूर्ति प्रिया को अभी-अभी फेसबुक ने अपना शिकायत अधिकारी क्या किया है, नियुक्त किया है। स्फूर्ति प्रिया को अभी-अभी फेसबुक ने भारत में अपना शिकायत अधिकारी नियुक्त किया है। वही बात करते हैं सोमा मंडल, तो सोमा मंडल सेल की चेयरमैन है, सेल यानी कि steel authority of India limited की चेयरमैन है। पूजा कपूर डेनमार्क में, डेनमार्क में भारत का, डेनमार्क में भारत का क्या है, एम्बेसडर है, ठीक है, भारत का एम्बेसडर डेनमार्क में है पूजा कपूर। चलिए यहां तक बात हो गया। हम लोग अगले क्वेश्चन में देखते हैं कि ग्लोबल लाइबिलिटी इंडेक्स 2021 अभी अभी जारी किया गया है। ग्लोबल लाइबिलिटी इंडियन इंडेक्स 2021 को जारी किया गया है और इसमें सबसे टॉप को किसने किया है, तो यानी कि सबसे मोस्ट लिवेबिलिटी जो जहां पर सबसे ज्यादा रहने योग्य शहर है वो है न्यूजीलैंड का ऑकलैंड, न्यूजीलैंड का ऑकलैंड सिटी, ठीक है, न्यूजीलैंड का ऑकलैंड सिटी को उसने इस लिवेबिलिटी इंडेक्स को टॉप किया, यानी कि ये शहर सबसे रहने योग्य शहर के रूप में सबसे टॉप पर ये रहा है ऑकलैंड। वहीं पर बात करते हैं ओसो, ओसाका और टोक्यो, जो कि जापान की सिटी है, ओसाका और टोक्यो, टोक्यो तो जापान की कैपिटल है, तो ओसाका और टोक्यो जो है ये सेकेंड पोजीशन पर रहा वर्ल्ड्स मोस्ट लिवेबिलिटी सिटी में, ठीक है, ओसाका और टोक्यो। तो वहीं बात करते हैं एडिलेड की। एडिलेड जो कि ऑस्ट्रेलिया की है, ऑस्ट्रेलिया का है, ये थर्ड पोजीशन पर रहा, थर्ड पोजीशन पर एडिलेड रहा। चौथे पोजीशन पर फिर से, चौथे पोजीशन पर फिर से न्यूजीलैंड का वेलिंगटन, ठीक है, चौथे पोजीशन पर फिर से न्यूजीलैंड का वेलिंगटन सिटी रहा। तो ये बात हो गई ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2021 की। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। आईसीआरए, आईसीआरए द्वारा भारत का GDP growth fiscal year, fiscal year 2021-22 में कितने परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है? तो ये रहा लगाया गया है 8.5%। आईसीआरए के द्वारा 8.5% फिस्कल ईयर 2021-22 में भारत का जीडीपी ग्रोथ रहने का अनुमान लगाया गया है, ठीक है। तो ये जो आईसीआरए है इसका हेडक्वार्टर है गुड़गांव में, ठीक है, इसका हेडक्वार्टर जिसे भी गुरुग्राम कहा जाता है, आईसीआरए का हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है। और ये जो है इसका, इसका जो इस पर जो ये किसके अंदर आता है, ये इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है, तो मूडीज है। हम लोग मूडीज के बारे में जानते हैं। मूडीज भी क्या करता है, जीडीपी ग्रोथ, इकोनॉमिक ग्रोथ क्या करता है, एक्सपेक्ट करता है, प्रोजेक्ट करता है किसी कंट्री का, तो इसके बारे में भी हम लोग जानते हैं, ठीक है। तो वहीं पर ये हो गया आईसीआरए के बारे में। चलिए अब बात करते हैं आगे अगले क्वेश्चन की ओर। थेल्स जो कि एक फ्रेंच का फ्रांस का कंपनी है, ठीक है, एक फ्रेंच मल्टीनेशनल कंपनी है थेल्स, ठीक है, फ्रेंच मल्टीनेशनल कंपनी है। अब ये मल्टीनेशनल कंपनी ये काम किस फील्ड में करती है, तो ये एरोस्पेस, फिर उसके बाद ये क्या बनाती है, सिक्योरिटी मेकर्स है, उसके बाद ये डिफेंस वाले, डिफेंस वाला ये पार्ट्स बनाती है, डिफेंस वाला कोई सामान बनाती है। तो ये जो है थेल्स ने अभी-अभी भारत का, भारत में मतलब ये मल्टीनेशनल कंपनी है तो भारत में भी इसका ब्रांच होगा, तो भारत के ब्रांच का उपाध्यक्ष और डायरेक्टर किसे नियुक्त किया है, तो थेल्स के द्वारा, जो कि फ्रेंच मल्टीनेशनल कंपनी है, एरोस्पेस डिफेंस वाले फील्ड में ये काम करती है, तो थेल्स के द्वारा भारत का नया उपाध्यक्ष और डायरेक्टर नियुक्त किया गया है आशीष सर्राफ को। आशीष सर्राफ को आपको इसे याद रखना है, आशीष सर्राफ को ये बनाया है यहाँ पर भारत का नया उपाध्यक्ष और डायरेक्टर इसे नियुक्त किया गया है, ठीक है। वहीं बात करते हैं स्फूर्ति प्रिया की, तो आप जानते ही हैं, और परेश बी लाल, ठीक है, व्हाट्सएप के, व्हाट्सएप के द्वारा, व्हाट्सएप जो है इसके द्वारा भारत में अपना शिकायत अधिकारी यानी कि ग्रीवांस ऑफिसर जो बनाया गया है परेश बी लाल को बनाया गया है। के नागराज नायडू की बात करें तो अभी इसे यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का प्रेसिडेंट बनाया गया है के नागराज नायडू का को, ठीक है। बहुत बड़ा अपडेट है, के नागराज नायडू को United Nation General Assembly president बनाया गया है के नागराज नायडू को। चलिए आगे बात करते हैं कि फुटबॉल एसोसिएशन इंग्लैंड, ठीक है, कि पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों, क्योंकि हमने पहले भी बताया है कि जो पहला होता है, दूसरा हो, दूसरा होता है, पहला होता है, वो क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये जो फुटबॉल एसोसिएशन इंग्लैंड की पहली महिला अध्यक्ष, ये पहली बनी, इससे पहले एक भी महिला अध्यक्ष नहीं थी, तो ये पहली बनी है डेबी हेविट, ठीक है। डेबी हेविट जो है फुटबॉल एसोसिएशन इंग्लैंड की पहली महिला अध्यक्ष बनी है, ठीक है, आपको इसे याद रखना है, डेबी हेविट। वहीं पर यहाँ देखिए बेनेडेटो, बेनेडेटो विग्ना, ठीक है, बेनेडेटो विग्ना जो है इस, ये क्या बनी है, तो ये है, ये है फेरारी का सीईओ अभी इसे बनाया गया है, फेरारी का सीईओ इसे अभी बनाया गया है, आपको इसे याद रखना है, फेरारी का सीईओ इसे बनाया गया है। वहीं पर सित्सी, सित्सी डंगरेमगा को क्या बनाया गया, इसको क्या मिला, तो पेन पिंटर प्राइज, ठीक है, कल हमने इसके बारे में बात किया था, पेन पिंटर प्राइज जो है 2021 वाला इनको मिला था, ये जिम्बाब्वे की लेखिका है और इनको मिला था। और फुटबॉल एसोसिएशन इंग्लैंड की अध्यक्ष अभी कौन बनी है, पहली महिला अध्यक्ष है डेबी हेविट, ठीक है। और फुटबॉल एसोसिएशन इंग्लैंड जो है ये फुटबॉल का गवर्निंग बॉडी है इंग्लैंड में, और इसकी स्थापना हुई थी सन 1986 में, ठीक है, इसे भी आपको याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं कि शिशु सेवा योजना, ठीक है, शिशु सेवा योजना कोविड नाइन्टीन से अफेक्टेड जो भी बच्चे हैं उसके लिए ये योजना जारी किया गया है। किसके द्वारा, तो असम के राज्य सरकार के द्वारा इसको शिशु सेवा योजना को ये क्या किया गया है, जारी किया गया है। तो असम के, असम के सरकार के द्वारा शिशु सेवा योजना अभी जारी किया गया है। असम के बारे में बात करें तो असम के सीएम कौन है, हेमंत बिस्व शर्मा, और यहाँ के जो गवर्नर हैं जगदीश मुखी हैं। तो वहीं उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ, और यहाँ के गवर्नर कौन है, आनंदीबेन पटेल। मध्य प्रदेश के सीएम है शिवराज सिंह चौहान, यहाँ की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, ठीक है, यहाँ दोनों की गवर्नर अभी आनंदीबेन पटेल हैं। राजस्थान की बात करें तो यहाँ के सीएम अशोक गहलोत हैं, और, और अगर यहाँ के ग-, ग-, गवर्नर के बारे में बात करें तो यहाँ के गवर्नर हैं कलराज मिश्र। कलराज मिश्र। आपको ये सारे फैक्ट याद रखने ही रखने हैं, एक बार केवल वीडियो को देखना है जिससे कि आपको ये सब याद रहेगा। अशोक गहलोत और ये कलराज मिश्र यहाँ के क्या हैं, गवर्नर हैं। देखिए असम के अभी दो, असम में पांच नेशनल पार्क था, ठीक है, पांच नेशनल पार्क था, औरांग, नामेरी, मानस, ठीक है, इस तरह से काजीरंगा और डिब्रू साइखोवा। तो ये पांच नेशनल पार्क असम में था। तो अभी इसको असम को छठा और सातवां नेशनल पार्क अभी, अभी इसने घोषित किया है। छठा national park Raimona national park को घोषित किया है, और सातवां नेशनल पार्क इसने किसे घोषित किया है असम की सरकार ने, आपको इसे कमेंट सेक्शन में बताना है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, हम लोग मिलेंगे कल के नए current affairs के साथ, नए इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ आपके सामने। देखिए दोस्तों, हमारे चैनल पर बहुत सारे कोर्सेज को लाने की अभी, अभी प्लान बनाया जा रहा है और बहुत ही उत्कृष्ट गुणवत्ता वाला कंटेंट आपके सामने हम लोग लेकर आएंगे, हमारा टीम लेकर आएगा। इसके लिए आपको हमारे चैनल से जुड़ना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और अगर ये वीडियो वीडियो के इन्फॉर्मेशन अच्छे लगे तो आपको लाइक करें, सब्सक्राइब कमेंट करें, ठीक है दोस्तों। और हम लोग rrb NTPC CBT two, group D, JPSC का भी एग्जाम आ रहा है, bpsc का एग्जाम है, ठीक है। तो इन सारे एग्जामिनेशन के लिए यहाँ पर कोर्सेज को लॉन्च करेंगे, जिसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, ठीक है, बहुत डिटेल में एनसीईआरटी बेस्ड आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है। और जनरल साइंस को भी पूरे अच्छे तरीके से फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी पूरे डिटेल में पढ़ाया जाएगा, ताकि आपका एक एग्जाम में क्या हो, आप एग्जामिनेशन में पूरे कॉन्फिडेंस से क्वेश्चन का आंसर कर पाएँ। तो दोस्तों हमारे चैनल के साथ जुड़ना ना भूलें और तब तक के लिए सेफ रहें, स्वस्थ रहें। हम मिलते हैं कल के सेशन में नए current affairs के साथ।